Hello दोस्तों, welcome to gk tricks Adda. दोस्तों मैं लाया हूँ आपके लिए शानदार tricks जिससे आपको जीके लर्न करने में होगी बहुत ही आसानी। तो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस करिए जिससे कि आपको हमारे नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आइए शुरू करते हैं जीके की नई शानदार tricks के साथ।
Hello Friends, आज हम आपके लिए लाए हैं जनवरी के सभी दिवस। फ्रेंड्स, अगर आप कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि डेज के ऊपर आपको एक क्वेश्चन एग्जाम में हंड्रेड परसेंट मिलेगा, जो कि आप यह वीडियो देखने के बाद डेज का क्वेश्चन कभी स्किप नहीं कर पाओगे। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स आप स्क्रीन पर देख रहे हो एक जनवरी से लेकर पंद्रह जनवरी तक सभी डेज। फ्रेंड्स आप लोगों को बस इन डेज को एक बार पढ़ लेना है। हाँ फ्रेंड्स, इसे बस पढ़ना है, याद करने की कोई जरूरत नहीं, याद करवाने की जिम्मेदारी मेरी है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देखिए, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, एक जनवरी को ग्लोबल फैमिली डे, फोर्थ जनवरी को वर्ल्ड ब्रेल डे, नौ जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस यानी एन आर आई डे, दस जनवरी को वर्ल्ड हिंदी डे, बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस यानी नेशनल यूथ डे और पंद्रह जनवरी को इंडियन आर्मी डे। तो फ्रेंड्स फिलहाल एक जनवरी से पंद्रह जनवरी तक के सभी डेज मैं आपको एक छोटी सी कहानी द्वारा याद करवाने जा रहा हूँ। फ्रेंड्स आपको बस इस कहानी को सुनकर दिमाग में बैठा लेना है। तो फ्रेंड्स आपको स्क्रीन पर दिख रही है नौ लोगों की एक फैमिली। हाँ फ्रेंड्स, यह नौ लोगों की एक फैमिली विदेश में रहती है, जो कि अब नए साल के मौके पर यानी जनवरी में भारत प्रवास करने का सोच रही है। और फिर फ्रेंड्स दूसरे ही दिन ये नौ लोगों की एक फैमिली एक चार बैलों की बैलगाड़ी अरेंज करके भारत की ओर रवाना होते हैं प्रवास करने के लिए। और चार बैलों की बैलगाड़ी इसलिए फ्रेंड्स क्योंकि इनकी फैमिली बड़ी है, एक बैल नौ लोगों को खींच नहीं सकता, इसलिए नौ लोगों की एक फैमिली चार बैलों की बैलगाड़ी अरेंज करके भारत प्रवास करने के लिए रवाना होते हैं। देखिए फ्रेंड्स किस तरह यह नौ लोगों की एक फैमिली हिंदी गाना दस बहाने करके ले गई दिल गाते हुए भारत में प्रवास करने जा रहे हैं। हाँ फ्रेंड्स, जब यह नौ लोगों की एक फैमिली चार बैलों की बैलगाड़ी में बैठकर हिंदी गाना दस बहाने करके ले गई दिल गाते हुए भारत के बॉर्डर पर कुछ दूरी पर पहुंचती है, तो यह नौ लोगों की फैमिली देखती है कि बॉर्डर पर बारह युवा पहरा दे रहे हैं। हाँ फ्रेंड्स, और जब यह नौ लोगों की एक फैमिली बॉर्डर के और करीब जाती है तो देखती है बॉर्डर पर जो बारह युवा पहरा दे रहे हैं वो असल में पंद्रह इंडियन आर्मी है। हाँ फ्रेंड्स, यह नौ लोगों की एक फैमिली उन पंद्रह इंडियन आर्मी से परमिशन लेकर भारत में प्रवास कर जाते हैं। तो फ्रेंड्स हमने यह दृश्य देखकर पंद्रह जनवरी तक के मतलब आधी जनवरी के दिवस याद कर चुके हैं। चलिए फ्रेंड्स मैं बताता हूँ कैसे। फ्रेंड्स सबसे पहले हमने देखा एक फैमिली जो विदेश में रहती है। तो फ्रेंड्स एक से बना एक जनवरी और फैमिली से हम मनाएंगे ग्लोबल फैमिली डे। तो फ्रेंड्स एक जनवरी को आता है ग्लोबल फैमिली डे।
फ्रेंड्स, फिर हमने देखा चार बैल की बैलगाड़ी में बैठकर भारत की ओर रवाना होते हैं। तो फ्रेंड्स चार से बना चार जनवरी और बैल से बना वर्ल्ड ब्रेल डे। तो फ्रेंड्स चार जनवरी को आता है वर्ल्ड ब्रेल डे। फ्रेंड्स फिर हमने देखा कि नौ लोग भारत प्रवास कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स नौ से बना नौ जनवरी और भारत प्रवास से बना भारतीय प्रवासी दिवस यानी एन आर आई डे। तो फ्रेंड्स नौ जनवरी को आता है भारतीय प्रवासी दिवस। फ्रेंड्स फिर हमने देखा कि नौ लोगों की एक फैमिली जो भारत प्रवास कर रहे थे वो हिंदी गाना गाते हुए दस बहाने करके ले गई दिल गाते हुए भारत की ओर रवाना हो रहे थे। तो फ्रेंड्स दस जनवरी को आता है वर्ल्ड हिंदी डे। फ्रेंड्स फिर हमने देखा कि भारत के बॉर्डर पर बारह युवा पहरा दे रहे थे। तो फ्रेंड्स बारह से बना बारह जनवरी और युवा से बना राष्ट्रीय युवा दिवस। हाँ फ्रेंड्स बारह जनवरी को आता है राष्ट्रीय युवा दिवस। फ्रेंड्स फिर हमने देखा कि बारह युवा जो पहरा दे रहे थे वो असल में पंद्रह इंडियन आर्मी थी। तो फ्रेंड्स पंद्रह जनवरी को आता है इंडियन आर्मी डे। और फ्रेंड्स आपको पता ही होगा क्योंकि ये पूरी फैमिली नए साल के मौके पर यानी जनवरी में आ रही थी, इसलिए हम इन सभी डेज की बात हम जनवरी में कर रहे हैं। चलिए फ्रेंड्स अब हम अपने नॉलेज को थोड़ा एक्सटेंड करते हैं। तो फ्रेंड्स हमारी कहानी के अनुसार एक फैमिली चार बैलों की बैलगाड़ी में बैठकर नौ लोग एक साथ भारत प्रवास करने के लिए हिंदी गाना दस बहाने करके ले गई दिल गाते हुए बॉर्डर के थोड़ा करीब पहुंचते हैं तो देखते हैं बारह युवा पहरा दे रहे थे। और जब वो फैमिली और थोड़ा करीब बॉर्डर के जाती है तो देखती है बारह युवा जो पहरा दे रहे थे वो असल में पंद्रह इंडियन आर्मी है। तो फ्रेंड्स आपको कुछ एडिशनल चीजें इसके साथ यह भी याद रखनी है कि एक जनवरी को ग्लोबल फैमिली डे के साथ डी आर डी ओ डे और वर्ल्ड डे ऑफ पीस भी आता है। और फ्रेंड्स चार जनवरी को वर्ल्ड ब्रेल डे इसलिए मनाया जाता है क्योंकि चार जनवरी को इसी दिन लुइस ब्रेल का बर्थडे आता है, जिन्होंने ब्रेल लैंग्वेज इन्वेंट किया है specially for the blind people. और फ्रेंड्स नौ जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस इसीलिए मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन नौ जनवरी महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से भारत में प्रवास किए थे।
उन्नीस सौ पंद्रह को
फिर फ्रेंड्स दस जनवरी को वर्ल्ड हिंदी डे मनाया जाता है और बारह जनवरी को नेशनल यूथ डे यानी राष्ट्रीय युवा दिवस स्वामी विवेकानंद जी के जन्मदिन के अवसर पर मनाया जाता है। फ्रेंड्स फिर पंद्रह जनवरी को इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है। चलिए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं एक और छोटी सी कहानी के माध्यम से जनवरी के बचे हुए कुछ और दिवस। तो फ्रेंड्स इस कहानी को याद करने से पहले आपको स्क्रीन पर दिए गए डेट का सीक्वेंस याद रखना जरूरी है, जो है चौबीस, पच्चीस, सत्ताईस, अट्ठाईस और तीस। फ्रेंड्स एक बार दोहराइएगा मेरे साथ, चौबीस, पच्चीस, सत्ताईस, अट्ठाईस और तीस। हाँ फ्रेंड्स एक बार इन डेज को पढ़ लीजिए सीक्वेंस के साथ।
जैसे चौबीस जनवरी को आता है नेशनल गर्ल चाइल्ड डे और इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन। पच्चीस जनवरी को आता है नेशनल वोटर डे। सत्ताईस जनवरी को आता है International Day of Commemoration in memory of the victims of the Holocaust और अट्ठाईस जनवरी को आता है डेटा प्राइवेसी डे और तीस जनवरी को आता है शहीद दिवस। चलिए फ्रेंड्स, अब हम हमारी कहानी शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इस बार आप स्क्रीन पर देख रहे हो एक बालिका यानी गर्ल चाइल्ड। फ्रेंड्स, और आप देख रहे हो कि यह बालिका यानी गर्ल चाइल्ड स्कूल के पास खड़ी है और यहीं से पढ़ लिख कर बड़ी हुई है। हाँ फ्रेंड्स, अब यह हो गई है एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड क्योंकि इसने एजुकेशन ले लिया है। फ्रेंड्स, क्योंकि अब ये बालिका यानी गर्ल चाइल्ड एजुकेटेड हो गई है तो अब इसे अपने अधिकार के बारे में पता चल गया है। तो फ्रेंड्स, फिर यह बालिका एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते वोट करना जानती है। तो फ्रेंड्स, देखिए कैसे ये एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड वोट करने वोटिंग मशीन के पास जा रही है। बट फ्रेंड्स, जैसे ये educated girl child voting machine के पास पहुंचती है तो अचानक वहां भूकंप आ जाता है और सब कुछ कुछ ही मिनटों में सर्वनाश हो जाता है। इवन वोटिंग मशीन का जो भी डेटा रहता है वो भी खत्म हो जाता है। हाँ फ्रेंड्स, वोटिंग मशीन का डेटा और फ्रेंड्स जितने भी लोग वहां मौजूद रहते हैं सब के सब शहीद हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, यह दृश्य देखकर अब हमने जनवरी के सभी डेज याद कर चुके हैं। चलिए फ्रेंड्स, मैं बताता हूँ कैसे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमने देखा एक एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड यानी पढ़ी लिखी बालिका, और हमारे डेज के सीक्वेंस के हिसाब से हमारा पहला डेज था चौबीस जनवरी। तो फ्रेंड चौबीस को आता है इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन और नेशनल गर्ल चाइल्ड डे। तो फ्रेंड्स, हमें याद रखना है एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड से चौबीस जनवरी को आता है इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन और नेशनल गर्ल चाइल्ड। फ्रेंड्स, इसके पहले मैं आपको एक बात याद दिलाना चाहता हूँ। जैसे कि नेशनल गर्ल चाइल्ड डे चौबीस जनवरी को आता है, वैसे ही ग्यारह अक्टूबर को इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे आता है। तो ऐसे बहुत सारे डेज है जो नेशनल और इंटरनेशनल करके अलग अलग दिन में आते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको इन्हें देखकर कंफ्यूज नहीं होना है। आपको अभी मैं जितना याद करवा रहा हूँ उतना ही याद करिए। हम ऐसे कंफ्यूजन वाले डेज पर एक नया वीडियो जल्द ही बनाने वाले हैं, उसके बाद आपको इस पर कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, फिर हमारे सीक्वेंस के हिसाब से हमारा अगला दिन था पच्चीस जनवरी और कहानी के हिसाब से एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड वोट डालने जाती है। तो फ्रेंड्स, पच्चीस जनवरी को आता है नेशनल वोटर डे। फ्रेंड्स, फिर हमने देखा कि वहां भूकंप आ जाता है और सब सर्वनाश हो जाता है। और इस बार हमारे डेट सीक्वेंस है सत्ताईस जनवरी। तो फ्रेंड्स, सत्ताईस जनवरी को आता है International Day of Commemoration in memory of the victim of the Holocaust. Friends, आपको सत्ताईस जनवरी में the word Holocaust दिख रहा है, इसका मीनिंग होता है हिंदी में सर्वनाश। तो जिससे कि हमने सत्ताईस जनवरी को कनेक्ट किया International Day of Commemoration in memory of the victim of the Holocaust. तो फ्रेंड्स, भूकंप की वजह से जो सर्वनाश हो रहा है वो सत्ताईस जनवरी को हो रहा है, तो हमें इसे कनेक्ट करके याद रखना है। फ्रेंड्स, फिर हमने देखा कि इस सर्वनाश में वोटिंग का पूरा डेटा भी नाश हो जाता है, मतलब वो भी खत्म हो जाता है। तो फ्रेंड्स, हमारे सीक्वेंस के हिसाब से हमारा अगला दिन था अट्ठाईस जनवरी। जैसे कि पूरा डेटा खत्म होता है तो अट्ठाईस जनवरी को आता है डेटा प्राइवेसी डे।
और फिर फ्रेंड्स हमने देखा कि भूकंप की वजह से जैसे डेटा खत्म होता है वहां पर मौजूद सभी लोग शहीद हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स तीस जनवरी को आता है शहीद दिवस। चलिए फ्रेंड्स अब हम हमारे नॉलेज को थोड़ा एक्सटेंड करते हैं। फ्रेंड्स जैसे कि हमने चौबीस जनवरी को देखा एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड से हमने बनाया नेशनल गर्ल चाइल्ड डे और international day of education. Twenty fifth January को नेशनल वोटर डे, यानी जो एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड वोट डालने जाती है। फिर फ्रेंड्स हमने देखा सत्ताईस जनवरी को international day of commemoration in memory of the victims of the Holocaust. अट्ठाईस जनवरी को हमने देखा डेटा प्राइवेसी डे और तीस जनवरी को हमने देखा शहीद दिवस। और फ्रेंड्स तीस जनवरी को शहीद दिवस के साथ वर्ल्ड लेप्रोसी डे भी होता है जो इंडिया में मनाया जाता है और ऑल ओवर वर्ल्ड में world leprosy day last Sunday of January में मनाया जाता है। फिर फ्रेंड्स छब्बीस जनवरी जो कि हमने हमारे ट्रिक में छोड़ दिया है, इसको हम यहाँ कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स छब्बीस जनवरी को आता है इंटरनेशनल कस्टम डे और Republic Day. I think friends Republic Day आप सभी को पता ही होगा फ्रेंड्स, तो आपको इसमें इंटरनेशनल कस्टम डे याद रखना है और रिपब्लिक डे में आपको यह जरूरी चीज याद रखना है कि दो हज़ार बीस का रिपब्लिक डे यह इकहत्तरवां था, यानी सेवेंटी फर्स्टवां। हाँ फ्रेंड्स, और इस रिपब्लिक डे के चीफ गेस्ट थे जेयर बोल्सोनारो जो है ब्राजील के प्रेसिडेंट।
चलिए फ्रेंड्स, अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ और करते हैं खुद की आजमाइश कि वाकई में यह दो छोटी सी कहानी के माध्यम से हमने पूरे जनवरी के डेज याद कर चुके हैं या नहीं। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले अब हम उन दो कहानियों को रिवाइज करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी पहली कहानी थी पंद्रह जनवरी तक की, जो कुछ इस तरह थी। नौ लोगों की एक फैमिली नए साल के मौके पर यानी जनवरी में चार बैलों की बैलगाड़ी में बैठकर दस बहाने करके ले गई दिल हिंदी गाना गाते हुए बॉर्डर के कुछ दूरी पर पहुंचती है तो देखती है कि बारह युवा पहरा दे रहे हैं। और जब वो बॉर्डर के और करीब जाती है तो देखती है कि बारह युवा जो पहरा दे रहे हैं वो असल में पंद्रह इंडियन आर्मी है फ्रेंड्स। और फिर फ्रेंड्स वो पंद्रह इंडियन आर्मी से परमिशन लेकर भारत में प्रवास कर जाती है। तो फ्रेंड्स यह हुई हमारी पहली कहानी। हमारी दूसरी कहानी में हमने जनवरी के सेकेंड हाफ के डेट्स को सीक्वेंस में लर्न किया है कुछ इस तरह: चौबीस, पच्चीस, सत्ताईस, अट्ठाईस और तीस। तो फ्रेंड्स कहानी में हमने देखा था एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड यानी चौबीस जनवरी को इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन और नेशनल गर्ल चाइल्ड डे दोनों आता है। फ्रेंड्स फिर एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड जाती है वोट डालने, तो फ्रेंड्स पच्चीस जनवरी को आता है नेशनल वोटर डे। फ्रेंड्स फिर वहां भूकंप आ जाता है और सब सर्वनाश हो जाता है। तो फ्रेंड्स सत्ताईस जनवरी को आता है international day of commemoration in memory of the victims of the Holocaust. Then फिर फ्रेंड्स भूकंप में वोटिंग का डेटा नाश हो जाता है। तो फ्रेंड्स अट्ठाईस जनवरी को आता है डेटा प्राइवेसी डे। और फिर लास्ट में फ्रेंड्स भूकंप में सब शहीद हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स तीस जनवरी को आता है शहीद दिवस। चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं हम हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। भारतीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? ए एक जनवरी, बी दो जनवरी, सी पांच जनवरी या डी नौ जनवरी। तो फ्रेंड्स भारतीय प्रवासी से आपको याद आ रहा होगा कि नौ लोग भारत प्रवास कर रहे थे। तो फ्रेंड्स नौ जनवरी को आता है भारतीय प्रवासी दिवस। हमारा अगला question, national girl child day कब मनाया जाता है? ए चौबीस जनवरी, बी सत्ताईस जनवरी, सी अट्ठाईस जनवरी या डी पंद्रह जनवरी। तो फ्रेंड्स गर्ल चाइल्ड से आपको याद आ रहा होगा एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड वोट डालने जाती है, भूकंप आता है, सब सर्वनाश होता है, वोटिंग डेटा भी नाश होता है और सब शहीद हो जाते हैं। और फ्रेंड्स हमारे सीक्वेंस के हिसाब से गर्ल चाइल्ड फर्स्ट नंबर पे थी यानी चौबीस जनवरी। तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हुआ चौबीस जनवरी। हमारा अगला क्वेश्चन, वर्ल्ड ब्रेल डे कब मनाया जाता है? ए नौ जनवरी, बी बारह जनवरी, सी छब्बीस जनवरी या डी चार जनवरी। तो फ्रेंड्स ब्रेल से आपको याद आ रहा होगा बैल, तो मतलब चार बैल की बैलगाड़ी में बैठकर। तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हुआ डी चार जनवरी। हमारा अगला क्वेश्चन, नेशनल वोटर डे कब मनाया जाता है? ए दो अगस्त, बी पच्चीस जनवरी, सी छब्बीस जनवरी या डी पंद्रह जनवरी। फ्रेंड्स वोटिंग से आपको याद आ रहा होगा एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड वोट डालने जाती है। तो फ्रेंड्स हमारा सीक्वेंस के हिसाब से चौबीस को आता है एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड, तो पच्चीस को आएगा वोट, नेशनल वोटिंग डे। तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हुआ बी पच्चीस जनवरी। हमारा अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? ए पांच सितंबर, बी चार अक्टूबर, सी बारह जनवरी या डी पंद्रह जनवरी। तो फ्रेंड्स युवा से आपको याद आ रहा होगा बारह युवा पहरा दे रहे थे। हाँ फ्रेंड्स बारह युवा पहरा दे रहे थे। तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हुआ सी बारह जनवरी। हमारा अगला क्वेश्चन, इंडियन आर्मी डे कब मनाया जाता है? ए छब्बीस जनवरी, बी दो फरवरी, सी पंद्रह जनवरी या डी सोलह जनवरी। फ्रेंड्स इंडियन आर्मी से आपको याद आ रहा होगा कि बारह युवा जो पहरा दे रहे थे वो असल में पंद्रह इंडियन आर्मी थी। तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हुआ पंद्रह जनवरी। हमारा अगला क्वेश्चन, वर्ल्ड हिंदी डे कब मनाया जाता है? ए दस जनवरी, बी अठारह जनवरी, सी दस सितंबर, डी दस अक्टूबर। तो फ्रेंड्स हिंदी से आपको याद आ रहा होगा कि वह फैमिली हिंदी गाना दस बहाने करके ले गई दिल गाते हुए भारत प्रवास कर रहे थे। तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हुआ दस जनवरी। हमारा अगला क्वेश्चन, डेटा प्राइवेसी डे कब मनाया जाता है? ए अट्ठाईस जनवरी, बी तेईस फरवरी, सी चौबीस अगस्त या सी तीस जनवरी। तो फ्रेंड्स डेटा से आपको याद आ रहा होगा एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड चौबीस वोट डालने जाती है पच्चीस, भूकंप से सर्वनाश होता है सत्ताईस, डेटा नाश होता है अट्ठाईस। तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हुआ अट्ठाईस जनवरी, डेटा प्राइवेसी डे। हमारा अगला क्वेश्चन, शहीद दिवस कब मनाया जाता है? ए चौबीस सितंबर, बी तीस अगस्त, सी पच्चीस जनवरी या डी तीस जनवरी। तो फ्रेंड्स शहीद से आपको याद आ रहा होगा जैसे कि एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड चौबीस वोट डालने जाती है पच्चीस, भूकंप से सर्वनाश हुआ सत्ताईस, डेटा नाश हुआ अट्ठाईस और फिर सब शहीद हो जाते हैं तीस। तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हुआ तीस जनवरी शहीद दिवस। हमारा अगला क्वेश्चन, ग्लोबल फैमिली डे कब मनाया जाता है? ए दस जनवरी, बी अठारह जनवरी, सी दस सितंबर, या डी एक जनवरी। तो फ्रेंड्स फैमिली से आपको याद आ रहा होगा एक फैमिली नए साल के मौके पर भारत प्रवास करती है, यानी एक फैमिली, एक से आया एक जनवरी। तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हुआ एक जनवरी। हमारा अगला question, international day of commemoration in memory of the victims of the Holocaust कब मनाया जाता है? ए पांच सितंबर, बी चार अक्टूबर, सी पंद्रह जनवरी या डी सत्ताईस जनवरी। तो फ्रेंड्स इसमें वर्ड होलोकास्ट दिख रहा है, तो फ्रेंड्स होलोकास्ट का मतलब होता है सर्वनाश। तो हमारी सेकंड कहानी का हिस्सा, तो आपको याद आ रहा होगा एजुकेटेड गर्ल चाइल्ड चौबीस, वोट डालने जाती है पच्चीस, भूकंप से सर्वनाश हुआ सत्ताईस, डेटा नाश हुआ अट्ठाईस और फ्रेंड फिर सब शहीद हुए तीस। तो फ्रेंड्स भूकंप से सर्वनाश हुआ सत्ताईस, तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हुआ सत्ताईस जनवरी। हमारा अगला question friends, international custom day कब मनाया जाता है? ए दो अगस्त, बी पंद्रह जनवरी, सी पच्चीस जनवरी या डी छब्बीस जनवरी। तो फ्रेंड्स इंटरनेशनल कस्टम डे छब्बीस जनवरी को मनाया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन, वर्ल्ड लिप्रोसी डे कब मनाया जाता है? ए नौ जनवरी, बी बारह जनवरी या सी तीस जनवरी या D last Sunday of January. तो फ्रेंड्स अगर ये इंडिया के बारे में पूछ रहा है तो इसका आंसर होगा तीस जनवरी। अगर ये ऑल ओवर वर्ल्ड के बारे में पूछ रहा है तो हमारा आंसर होगा लास्ट संडे ऑफ जनवरी। तो जैसे कि ये इंडिया के बारे में पूछ रहा है तो हमारा आंसर हुआ सी तीस जनवरी।
तो फ्रेंड्स ये थे हमारे जनवरी के सभी दिवस। I hope friends आप सभी को यह डेज अच्छी तरह याद हो चुके होंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारी ट्रिक पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी। और फ्रेंड्स अगर आपको जनवरी की तरह और भी मंथ के वीडियोस चाहिए तो कमेंट सेक्शन में लिखकर हमें जरूर बताएं ताकि हम हमारी tricks आप तक पहुंचा सके। तो मिलते हैं फ्रेंड्स हमारी अगली वीडियो में। Bye bye friends.